अगर आपने थंबनेल को देखने के बाद से वीडियो को क्लिक किया है तो डेफिनेटली या तो आप लोन की तलाश कर रहे हैं या लोन के बारे में जानना चाहते हैं, और ये आज की आपकी जो जरूरत है वो जरूरत इस वीडियो को देखने के ठीक पांच मिनट के अंदर पूरी वाली होने वाली है। सो आप वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा और पूरे अंत तक देखिएगा। जो भी आपका पर्पज है इस वीडियो को देखने का वो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट पूरा होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं MBA Rahul YouTube channel. आज की हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि गूगल पे से किस तरीके से लोन लिया जा सकता है। देखिए, गूगल पे वैसे तो गूगल की एक पेमेंट गेटवे कंपनी है, यूपीआई पेमेंट गेटवे कंपनी, लेकिन ये अदर कई सारी कंपनियों के साथ मिलके टाइप्स करके बहुत सारी सर्विसेज भी प्रोवाइड कर रही है, जिसमें से एक सर्विस है लोन देने का। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारी अदर कंपनियों ने इसके साथ टाइप्स किया हुआ है और आप जब इसकी वेबसाइट पे जाएंगे, आप जब इसके ऐप में जाएंगे तो वहां आपको दिखाई देगा कि बहुत सारी ऐसी लोन कंपनियां हैं जिनके साथ इसका टाई अप है और वहां से अप्लाई करके इजीली आप लोन ले सकते हैं। सो इस वीडियो में मैं ये आपको पूरा का पूरा लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा और सबसे आसान तरीका बताऊंगा गूगल पे से लोन लेने का। दोस्तों, इस वीडियो में गूगल पे से लोन लेने का जो मैं प्रोसेस आपको बताने वाला हूं, उस प्रोसेस में आगे बढ़ने के लिए आपके पास गूगल पे एप्लीकेशन होना चाहिए, जिसे आप प्ले स्टोर से जाके फटाफट डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद से आपको क्या करना है कि अपना जो बैंक अकाउंट है, चाहे किसी भी बैंक में हो, उसे गूगल पे से लिंक करना है। आपका मोबाइल नंबर और अपने ईमेल आईडी से रजिस्टर्ड करने के बाद से। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। और एक और बात, लोन लेने से रिगार्डिंग आपके दिमाग में कोई भी ऐसा क्वेश्चन है तो प्लीज आप हमसे पूछिए, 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 हम डेफिनेटली उस क्वेश्चन का आंसर देंगे 110% और आपके हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इस वीडियो के थ्रू हम करेंगे। कमेंट सेक्शन में जाइए और फटाफट कमेंट कीजिए अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम है। आप हमारे पर्सनल ईमेल पे मेल भी कर सकते हैं, हम उसका जवाब डेफिनेटली देंगे। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और दिखाते हैं आपको लोन लेने का पूरा लाइव प्रोसेस गूगल पे से।
सो फ्रेंड्स, अभी हमने अपना गूगल पे एप्लीकेशन है उसे अपने मोबाइल में ओपन कर लिया है और हम इसमें सबसे पहले आएंगे। यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा एक्सप्लोर का ऑप्शन, ये वाला एक्सप्लोर का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा। क्योंकि मेरा फिंगर ही शो कर रहा है इसलिए मैं इसे हाईलाइट नहीं कर रहा हूँ, तो आप इजीली इसको देख सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से आप नीचे स्क्रॉल करके आपको आना है यहाँ फाइनेंस वाले सेक्शन पे। यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा फाइनेंस। सो नीचे आप देखेंगे बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जिनके साथ गूगल पे का टाई अप है और वो अभी फ़िलहाल में लोन प्रोवाइड कर रही हैं। सो फ्रेंड्स, इसमें मैं मनी व्यू लोन्स को ट्राई करने जा रहा हूं और लोन लेने की मैं कोशिश इससे करता हूं। क्लिक कर देना है मनी व्यू के सामने।
उसके बाद से नीचे फिर से एक बार और गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आ रहा है, जहाँ पे हमें क्लिक करना है। अब क्लिक करते ही यहाँ आप देख सकते हैं कि सबसे ऊपर आ रहा है कि हमें पाँच लाख रुपए तक का इंस्टेंट लोन इसके थ्रू मिल सकता है। और एप्लीकेशन का प्रोसेस वहाँ पे दिखा रहा है कि एप्लीकेशन पूरा का पूरा ऑनलाइन है। आ, तुरंत ही हमारी एलिजिबिलिटी को चेक कर लिया जाएगा और तुरंत ही लोन डिसबर्सल हो जाएगा, मतलब तुरंत लोन हमारे अकाउंट में आ जाएगा। फ्लेक्सिबल रीपेमेंट है और एक करोड़ से भी ज़्यादा इंडियन इसकी जो फैसिलिटी है उसको ले रहे हैं। सो आप देखेंगे नीचे दिया हुआ है how to apply. How to apply के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले अपनी एलिजिबिलिटी हमें चेक करनी है, उसके बाद से हमारा अपना जो लोन प्लान है उसको सेलेक्ट करना है और उसके बाद से हमें कुछ अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे और उसके बाद से जो फोर्थ स्टेप है उसमें हमारा जो सीधा अमाउंट है, लोन अमाउंट, वो हमारे बैंक में आ जाता है। सो चलिए एक बार फटाफट हम चेक करते हैं। जो डॉक्यूमेंटेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमें पैन कार्ड, एड्रेस प्रूफ और बैंक स्टेटमेंट की ज़रूरत पड़ती है इस लोन को लेने के लिए। सो चलिए गेट स्टार्टेड पे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और अब यहाँ हमारा लोन एलिजिबिलिटी हमें चेक करने के लिए बोला जा रहा है। So let's start. सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं, सैलरीड है, हमें सेलेक्ट करना है कि प्रोफेशनल डिटेल्स हमें देना है, सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉयड है। तो अगर आप जॉब करते हैं, आपकी सैलरी बैंक अकाउंट में आती है तो आपको सैलरी चूज करना है। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, अगर आपका कोई बिजनेस है तो आप बिजनेस यहाँ पे अपना सेल्फ एम्प्लॉयड को चूज कर लेते हैं। सो चलिए हमने सैलरी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अब हमें क्या करना है, हमारा यहाँ पे select mode of salary payment, हमें ये बताना है कि हमारा जो सैलरी आता है वो किस तरीके से आता है, ऑनलाइन आता है, चेक से आता है या कैश मिलता है। ऑनलाइन मतलब अगर आपके बैंक अकाउंट में आता है तो चलिए मेरा बैंक अकाउंट में आता है तो मैंने यहाँ पे ये सेलेक्ट कर लिया। और उसके बाद से मंथली टेक होम सैलरी, आपका मंथली जो नेट सैलरी है वो कितना होता है आपको यहाँ पे डालना होगा। सो मैं यहाँ डाल देता हूँ अपना twenty five thousand, twenty five thousand मैंने यहाँ पे डाल दिया। और उसके बाद से नीचे हमारा ईमेल आई एड्रेस यहाँ पे ऑलरेडी फिट है। नेक्स्ट आप देखेंगे is net banking enable for your salary account, हाँ इनेबल है। सो हमने इसे क्लिक कर दिया। सेलेक्ट बैंक, हमें अपना बैंक सेलेक्ट करना है, आखिर हमारा कौन सा बैंक है। सो, हमने अपना बैंक यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, सेंट्रल बैंक।
इसके बाद से पर्पज़ ऑफ लोन हमें सेलेक्ट करना है कि आखिर हम लोन किस उद्देश्य के लिए ले रहे हैं। सो, यहाँ पे बहुत सारे पर्पज़ हैं, आप कुछ भी डाल सकते हैं। सो, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ other personal. So other personal में यहाँ पे हम डाल देते हैं पर्सनल एक्सपेंसेस, पर्सनल एक्सपेंसेस। फिर हमें यहाँ पे क्लिक कर देना है ओके पे। अब हमें क्या करना है, नीचे हमें कुछ और डिटेल्स यहाँ पे भरनी है। So let's fill this details, in details को हम भरते हैं। ओके, अब देखिए अब ये बोल रहा है कि जो भी डिटेल्स हमने डाले हैं एक बार दोबारा से उसे चेक करें। ओके, सो हमने ये डिटेल्स पूरे पूरे अपने चेक कर लिए और उसके बाद से नीचे एक बटन आपको दिखाई दे रहा होगा कंफर्म डिटेल्स, यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है। सो यहाँ अब हमारे पास मैसेज आ गया कि your application is being processed, application हमारा प्रोसेस हो रहा है। और अभी देखिए वहाँ पे दिया हुआ था, हाँ, सो अभी देखिए अभी नीचे ये ओपन होके हमारे पास आ गया कि क्या क्या चीज़ें आगे हमें करनी है। अब देखिए स्टेप्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। फर्स्ट स्टेप है यहाँ पे गेट ऑफ़र, हमें ऑफ़र यहाँ पे चूज करना है। सेकंड आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे यहाँ दे रहा है कि सेलेक्ट प्लान, हमें अपना लोन का प्लान सेलेक्ट करना है कि कितने दिन का हम लोन लेना चाहते हैं, कितना लोन लेना चाहते हैं, किस तरीके से कितने ईएमआई को हम सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद से नेक्स्ट जो थर्ड स्टेप है यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐड डिटेल्स, हमें अपना डिटेल्स यहाँ पे ऐड करना है। और उसके बाद से फोर्थ नंबर में हमें अपना केवाईसी कंप्लीट करना है। और केवाईसी के बाद से कुछ और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो हमसे मांगी जाएगी वो हमें यहाँ पे देना है। ओके, और ये करने के बाद से जो हमारा लोन है वो हमारे अकाउंट में डिसबर्स्ड कर दिया जाएगा, हमारे अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। सो देखिए फ्रेंड्स, अब हमें नीचे यहाँ पे क्या करना है, हमें सबसे पहले अपना इनकम वेरीफाई करना है कि हाँ हमारी सैलरी इतनी है। इसके लिए दो स्टेप्स यहाँ पे नीचे दिए हुए हैं, आ, दो ऑप्शंस। एक तो नेट बैंकिंग के थ्रू हम वेरीफाई कर सकते हैं और दूसरा ये नेक्स्ट नीचे वाला आपका दिया हुआ है जहाँ पे हम अपना बैंक स्टेटमेंट अपलोड कर सकते हैं और पता कर सकते हैं कि हमें हमारा इनकम कितना है। इसके थ्रू जो मनी व्यू कंपनी है ये पता कर सकती है कि हमारा इनकम कितना है।
सो, चलिए एक बार एक बार नेट बैंकिंग एक बार चेक करके देखते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी नीचे यहाँ पे आ रहा है कि your credentials are never stored. यहाँ हमें क्या करना है, आप देख सकते हैं हमें अपना यहाँ पे बैंक सेलेक्ट करना है। बैंक सेलेक्ट करने के बाद से अपना यूजर नेम सेलेक्ट करना है और नीचे अपना पासवर्ड सेलेक्ट करना है। सो एक सजेशंस मैं आपको दूंगा, क्योंकि ये देखिए ये मनी व्यू जो लोन्स है उसके विंडो के अंदर ही ये विंडो ओपन होके आ रहा है। सो हम इसे सिक्योर नहीं फील कर सकते, इसलिए हमें यहाँ पे अपने डिटेल्स, अपने जो क्रेडेंशियल्स हैं वो नहीं डालने हैं। सो आपको कौन सा ऑप्शन चूज करना है, आपको चूज करना है पहला वाला, ये सेकेंड वाला जो ऑप्शन है अपलोड बैंक स्टेटमेंट्स। सो आपको क्या करना है कि आपको अपना बैंक स्टेटमेंट यहाँ पे अपलोड कर देना है। सो जैसे ही आपका इनकम वेरीफाई होता है, वेरीफाई होने के बाद से आपको केवाईसी कंप्लीट करना होता है। उसके बाद से कुछ एक और एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको देनी होती है और आपका लोन आपके अकाउंट में आ जाता है। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं अभी हम आ गए हैं अपने डैशबोर्ड पे। यहाँ पे तो सबसे पहले ऊपर आप देख सकते हैं, ऊपर दिखाई दे रहा है एक प्रोमो कोड ऑफर यहाँ पे हमको दिखाई दे रहा है, जहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ी के लिए हमें छूट मिल रहा है। नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ, दिया हुआ है हमारा एप्लीकेशन स्टेटस, जो कि इनकम्प्लीट दिखा रहा है। इनकम्प्लीट इसलिए दिखा रहा है क्योंकि आगे का जो प्रोसेस है वो मैंने कंप्लीट नहीं किया। तो आगे का स्टेप एनीवे मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या-क्या आपको आगे करना पड़ेगा जिससे कि आपको यहाँ से लोन मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ दिया हुआ है कि आगे नेक्स्ट अगला जो स्टेप होगा इनकम वेरीफाई करने के बाद से, वो आपका होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। सो ये लोग आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई करेंगे। डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के बाद से आपका नेक्स्ट जो थर्ड आपका स्टेप है वो यहाँ पे दे रहा है enable EMI auto debit. Means आपका जो ईएमआई है, ठीक है, जिसे आपको पे करना होता है हर महीने, उसे आपको ऑटो डेबिट ईएमआई को इनेबल करना होगा। मतलब आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक जो ईएमआई है, जो हर महीने आपको भरना है लोन की ईएमआई, वो ऑटोमेटिक वहाँ से डिडक्ट होगा। सो वो आपका कंपलसरी होगा, आपको डेफिनेटली इनेबल करना ही होगा। नेक्स्ट आप देख सकते हैं फोर्थ है तो review and submit loan agreement. Loan agreement आपके सामने एक ओपन होके आएगा, जिसे आपको पूरा अच्छी तरीके से रीड करना होगा और उसके बाद से आपको अग्री और सबमिट उसे कर देना होगा अग्री करने के बाद से। उसके बाद से आप देख सकते हैं लास्ट जो स्टेप है वहाँ पे आप यहाँ पे देखिए, यहाँ दे रहा है कि मनी ट्रांसफ़र टू बैंक, जो पैसा है लोन का वो हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाता है। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मुझे आपको जो बताना था वो डेफिनेटली I hope कि आपको वो इन्फॉर्मेशन मिल चुकी होगी। और वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपके दिमाग में है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछें, हम डेफिनेटली उसका आंसर देंगे। या लोन से रिलेटेड कोई भी अगर आपको परेशानी है तो डेफिनेटली आप हमें बता सकते हैं, हम डेफिनेटली उसका सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश करेंगे। सो, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ जल्द ही, तब तक के लिए bye bye and take care.